Hello everybody, I am Ankit और आज हम INDIA GK की पहली क्लास करेंगे और आज से हम INDIA GK शुरू करने जा रहे हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें कि ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मैं आप लोगों के लिए ऐसे क्वेश्चन लेके आऊँ, INDIA GK, Haryana GK, reasoning, math, science, Hindi, English सभी की लेके आऊँ, ताकि आप लोग इस वीडियो के देख के ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन लर्न करें और आप अपने हर एग्जाम में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आप हर एग्जाम को अच्छी तरह फेस कर सके। तो आप सभी से ही रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें। तो आज हम INDIA GK शुरू करते हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन है। पहले मैं जो इजी क्वेश्चन है उनसे शुरू करेंगे, फिर धीरे धीरे इसका लेवल आगे बढ़ाता चला जाऊंगा। अभी ये जो लेवल है ये थोड़ा डाउन लेवल है, फिर धीरे लेवल ज़्यादा हार्ड हो जाएगा, फिर उससे ज़्यादा हार्ड। आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे क्वेश्चन लेके आऊँगा जो पहले हर एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं, ताकि आप लोगों के लिए काफ़ी इजी हो जाए, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम आए आप उसको अच्छी तरह से फेस कर सके। तो आज हम शुरू करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है कि महात्मा बुद्ध को जो ज्ञान की प्राप्ति थी वो कहाँ पे हुई थी? वो हुई थी बोध गया में। कहाँ पे हुई थी? बोध गया में। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद ने की थी। आर्य समाज की स्थापना, आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद जी ने की थी। क्वेश्चन कई बार आता है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? स्वामी दयानंद जी ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाबी जो भाषा है उसकी लिपि क्या है? गुरमुखी। हिंदी की क्या है? देवनागरी। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की मुख्य भूमि यानी कि भारत की भूमि का जो दक्षिणी, दक्षिण किनारा है वो क्या है? कन्याकुमारी। भारत की जो दक्षिण किनारा है वो कौन सा है? कन्याकुमारी। आगे है, भारत में सबसे पहले जो सूर्योदय है वो कहाँ पर होता है? कहाँ पे निकलता है वो? अरुणाचल प्रदेश में निकलता है सूर्य भारत के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंसुलिन का प्रयोग किसके लिए यानी किस बीमारी के लिए, किस बीमारी के उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है? वो किया जाता है मधुमेह। मधुमेह यानी शुगर की बीमारी के लिए यूज किया जाता है, उसका प्रयोग किया जाता है इंसुलिन का। नेक्स्ट है, बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? वो है असम का। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। बिहू एक नृत्य है और सॉरी त्यौहार है जो किसका है? असम राज्य का। नेक्स्ट है, विटामिन सी ज़्यादा किसमें मिलता है यानी कि प्रचुर मात्रा में किसमें होता है? विटामिन सी होता है आंवला में। आंवला में प्रचुर मात्रा में क्या मिलता है? विटामिन सी मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत का जो प्रथम गवर्नर जनरल था यानी कि वॉइसरॉय था, उसका क्या नाम था? उसका था विलियम बेंटिंक। ये भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे William Bentinck, William Bentinck. Next है, कागज का आविष्कार किसने किया था? ये चीन में हुआ था सबसे पहले, चीन ने किया था कागज का आविष्कार। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का जो बचपन का नाम था वो क्या था? सिद्धार्थ। वो पहले क्वेश्चन आया था कि महात्मा बुद्ध को जो ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? बोध गया में। और अब एक गौतम बुद्ध का जो बचपन का नाम था वो क्या था? सिद्धार्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जो सशस्त्र बलों यानी कि सशस्त्र बल जो सेना है उसका जो सर्वे सर्वोच्च सेनापति है वो कौन होता है? वो होता है राष्ट्रपति। कौन होता है? राष्ट्रपति। कौन होता है? राष्ट्रपति। सेना है जो सशस्त्र बलों की, उसका सर्वोच्च सर्वोच्च सेनापति कौन है? राष्ट्रपति होता है। नेक्स्ट, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी रोग। कौन सा रोग होता है? रतौंधी रोग। विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी रोग। फिर है पोंगल का त्योहार है जो वो कौन से राज्य में मनाया जाता है? ये है तमिलनाडु। ये तमिलनाडु का त्योहार है पोंगल। जो बिहू था वो किसका था? असम का। और पोंगल किसका है? तमिलनाडु का। नेक्स्ट है, गिद्दा एवं भंगड़ा पंजाब के लोक नृत्य है। गिद्दा और भंगड़ा पंजाब के लोक नृत्य है। गिद्दा और पंजाब कहाँ, गिद्दा और भंगड़ा कहाँ पे किया जाता है? पंजाब में। उसके बाद जॉन लोगी बेयर्ड ने किसका आविष्कार किया था? ये टेलीविज़न का आविष्कार किया था। जॉन लोगी बेयर्ड ने टेलीविज़न का आविष्कार किया था। नेक्स्ट है, भारत की जो पहली महिला शासक थी वो कौन थी? रजिया सुल्तान। भारत की पहली महिला शासक रजिया सुल्तान थी। ये कहाँ की थी? ये हरियाणा के, रजिया कहाँ की शासक थी? हरियाणा की कैथल की। उसके बाद है, मछलियाँ कैसे सांस लेती है? गलफड़ों की सहायता से सांस लेती है। मछलियाँ कैसे सांस लेती है? गलफड़ों की सहायता से सांस लेती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? ये दिया था भगत सिंह ने। किसने दिया था? भगत सिंह ने दिया था इनकलाब जिंदाबाद का नारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड ये तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को अमृतसर में हुआ था। पहले क्वेश्चन आता कि जलियांवाला बाग जो है वो कहाँ पे? ये अमृतसर में है। और ये हत्याकांड कब हुआ था? ये हुआ था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को। यहाँ पे बहुत सारे लोग इकट्ठे हो गए थे और यहाँ पे अंग्रेजों ने क्या किया, उन्नीस हत्ते बच्चों, बच्चे भी थे, औरतें भी थे, हर प्रकार के वहाँ पे लोग थे और उन पर क्या किया, गोलियाँ चला दी थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी कहा जाता था। क्वेश्चन आता है कि पंजाब केसरी किसको कहा जाता है? लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी कहा जाता है। सांडर्स की हत्या भगत सिंह ने की थी। क्वेश्चन आता है कि सांडर्स की हत्या किसने की थी? भगत सिंह ने की थी। किसने की थी? भगत सिंह ने की थी। उसके बाद है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में सबसे पहला जो बलिदान था वो किसने दिया था? यानी कि फांसी पर किसको चढ़ाया गया था सबसे पहले अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की जो क्रांति हुई थी उसमें चढ़ाया गया था मंगल पांडे। मंगल पांडे एक ऐसे क्रांतिकारी थे जिनको सबसे पहले फांसी की सज़ा दी गई थी अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में मंगल पांडे को। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली राज्यपाल कौन थी? यानी कि भारत की जो पहली महिला राज्यपाल थी वो सरोजिनी नायडू थी और ये उत्तर प्रदेश की राज्यपाल बनी थी सरोजिनी नायडू। आज नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट पर दो दो बार चढ़ने वाली जो महिला थी, माउंट एवरेस्ट पर दो चढ़ने वाली पहली बार दो दो बार चढ़ी थी जो महिला, वो कौन थी? संतोष यादव। कौन सी थी महिला वो? उसका नाम क्या था? संतोष यादव। और ये हरियाणा की थी। काफ़ी इन्होंने मेहनत की थी, कैसे इन्होंने एजुकेशन प्राप्त की, कैसे इन्होंने ये जो चोटी थी अब एवरेस्ट की ये फतेह की। काफ़ी दिक्कतें इनके ज़िंदगी के सामने आई थी। काफ़ी कभी फिर इनकी ज़िंदगी के बारे में आपको डिटेल में बताएंगे। आगे क्वेश्चन करते हैं, हमने ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन कर लिए हैं, आगे करते हैं। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? ब्रह्म समाज की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। और इससे पहले क्वेश्चन आया था कि आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? स्वामी दयानंद ने। और अब है ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी। उसके बाद क्वेश्चन है, स्वामी दयानंद सरस्वती का जो मूल नाम है वो क्या था? मूल शंकर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वेदों की ओर लोटो का नारा किसने दिया था? दयानंद सरस्वती ने दिया था। वेदों की ओर लोटो का नारा किसने दिया था? दयानंद सरस्वती ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? यह की थी रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद जी ने की थी। किसने की थी? स्वामी विवेकानंद जी ने। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चौदह सौ अठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा भारत आए थे। कि वास्को डी गामा कब आए थे? चौदह सौ अठानवे में आए थे। और ये कहाँ का निवासी था? ये पुर्तगाल का निवासी था। कहाँ का था? पुर्तगाल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवा महल कहाँ पे? ये जयपुर राजस्थान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु नानक देव किसके संस्थापक थे? ये थे सिख धर्म के। सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? गुरु नानक देव। सिख धर्म का जो स्थापना थी वो किसने की थी? गुरु नानक देव ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिखों का जो प्रमुख त्योहार है वो क्या है? बैसाखी। बैसाखी कब आता है? जब गेहूं की फसल काटते हैं उस दौरान ये त्योहार आता है।
नेक्स्ट है, लौह पुरुष किसको कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है लौह पुरुष। नेक्स्ट है, सुभाष चंद्र बोस को नेताजी कहा जाता है। कई बार क्वेश्चन आता है कि नेताजी किनको कहा जाता है? सुभाष चंद्र बोस को कहा जाता है, जिन्होंने नारा दिया था दिल्ली चलो या तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। नेताजी कहा जाता है सुभाष चंद्र बोस को। उसके बाद है दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि, यानी कि पहले तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि लाल बहादुर शास्त्री की जो समाधि है वो कहाँ पर है? वो है दिल्ली के अंदर, और इसको किस नाम से जाना जाता है? विजय घाट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी थी? ये लिखी थी चाणक्य। कौटिल्य भी कह देते हैं, चाणक्य भी कहते हैं। इन्होंने लिखी थी अर्थशास्त्र की पुस्तक। आगे है, जय जवान जय किसान का नारा लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था, जिनकी जो समाधि है वो कहाँ? दिल्ली में है। किस नाम से जानी जाती है? विजय घाट के नाम से जानी जाती है। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री जी ने दिया था। उसके बाद है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के स्थायी सदस्य थे। जो संविधान सभा बनाई गई थी उनके जो स्थायी स्थायी सदस्य थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ये जो संविधान सभा की प्रारूप समिति थी उनके अध्यक्ष थे। इन्होंने क्या किया था? हमारे देश का संविधान, विश्व का जो सबसे बड़ा जो संविधान है हमारे देश का, वो डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने लिखा था। ये प्रारूप समिति के क्या थे? अध्यक्ष थे। उसके बाद है, आठ मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। कई बार क्वेश्चन आता है कि जो रेड क्रॉस दिवस है, विश्व रेड क्रॉस दिवस, वो कब मनाया जाता है? आठ मई को मनाया जाता है। यानी कि इसमें लोगों से उनका रक्त लिया जाता है ताकि जो ज़रूरतमंद है लोग हैं उनको दिया जाए। उसके बाद है, जापान को सूर्योदय का देश भी कहा जाता है। पहले क्वेश्चन आता है कि सूर्योदय का देश किसको कहा जाता है? जापान को कहा जाता है। आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो महिलाओं से, हमारी माताओं से संबंधित है, ये दिवस कब मनाया जाता है? ये आठ मार्च को मनाया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जो राज्य है वो है गोवा। गोवा हमारे देश का सबसे छोटा राज्य है। उसके बाद है, ओणम केरल राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है। ओणम जो त्योहार है वो कहाँ का है? वो है केरल का। और इससे पहले क्वेश्चन आया था बिहू, बिहू कहाँ का था? वो था असम का। कहाँ का था? असम राज्य का त्योहार था बिहू।
और एक त्यौहार हो रहा था पोंगल। पोंगल कहाँ का था? तमिलनाडु का। त्यौहार इसमें तीन आ गए हैं, तीन। उसके बाद ओणम आया, जैसे ओणम केरल राज्य का क्या प्रसिद्ध त्यौहार है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है 1911 में दिल्ली भारत की राजधानी बनी थी। पहले क्या थी? कलकत्ता थी। फिर उसके बाद क्या बना दी? दिल्ली को भारत की राजधानी बना दिया गया। कब बनाया गया था? 1911 में। उसके बाद है शुक्र सबसे चमकीला ग्रह है। कहते हैं कि सबसे चमकीला ग्रह शुक्र है। क्वेश्चन आता है कि सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो वह है शुक्र। उसके बाद है हमारा भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? बाघ। कौन सा है? बाघ। और भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर। और भारत का जो राष्ट्रीय जल, जलीय जीव है वो कौन सा? गंगा डॉल्फिन। ये थे हमारे आज के पचास क्वेश्चन है इंडिया जीके के। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, ताकि मैं आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाऊं। हरियाणा जी के, इंडिया जी के। ये हमारी आज की इंडिया जी के की पहली वीडियो थी। मैं आप लोगों के लिए इंडिया जी के में पॉलिटिकल, पॉलिटिक्स के और हिस्ट्री के हर ज्योग्राफी के हर तरह के क्वेश्चन लेके आऊँगा, ताकि आप लोगों को जो भी क्वेश्चन है वो सारे क्लियर हो जाए। और बस यही रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और लाइक करें। Thank you very much.